योपी के बहराइच में हुए बवाल के बाद महसी और आसपास के इलाकों में तनाव पूर्ण हालात हैं। उपद्रवियों से निपटने के लिए पीएसी आरेफएफ के साथ भावे पुलिस बल तैनात किया गया है। हालाकि बावजूद इसके बीती रात फिर से हिंसा भड़क उठी, कई दुकानों और घरों को निशाना भी बनाया गया। और इन सब के बीच रववार श्राम को हिंसा में मारे गया राम गोपाल मिश्वा के परिजन सीम योगी आदितनाथ से मिलने के लिए लखनों पहुचे। उन्होंने सीम आदितनाथ से मुलाकात की। सीम योगी के दफ्तर में परिजनों के अलावा महसे के विधायक भी मौजूद थे। बूढे माबाप अपने बेटे को खोने का दर्थ बया करते हुए नसराय। इस दौरान उनकी आखों से आसू छलक पड़े।